हेलो डी स्टूडेंट्स, एक बार फिर से आप सभी लोगों का Target Gurukul में स्वागत है। जैसे मैंने आपको ऑलरेडी आफ्टरनून में आपको अपडेट किया, वीडियो में बहुत ही अच्छा रिस्पांस आप लोगों ने दिया, बहुत ज़्यादा प्यार मिला। अब तक हमें लग रहा है छः से सात हज़ार बच्चे देख चुके हैं, ठीक है। अभी चार से पाँच घंटा पहले मैंने बताया कि आप लोग की फॉर्म की लास्ट डेट, सामर्थ्य पोर्टल की लास्ट डेट आपकी एक्सटेंड हो सकती है, और सेम वही आज ऑफिशियली तौर पे अनाउंसमेंट हो चुका है। मैं टाइम बिल्कुल वेस्ट नहीं करूंगा, एक बार ध्यान से मैं दो नोटिस है, दोनों नोटिस को ध्यान से मैं पढ़ता हूं, देख लो। ग्यारह ग्यारह चौबीस की लास्ट डेट है, एक लास्ट में इंपॉर्टेंट चीज बताऊंगा, ध्यान से सुन लेना उसको, ठीक है। देखो यहाँ से ग्यारह ग्यारह चौबीस तक सामर्थ्य पोर्टल पे फर्स्ट सेमेस्टर वाले बच्चों के लिए लास्ट डेट थी, ओके। देन इस डेट को बढ़ा के फोर्टीन यानी कि चौदह ग्यारह चौबीस तक विस्तारित की जाती है, यानी चौदह तारीख तक आप लोग क्या कर सकते हो, अपने सामर्थ्य पोर्टल पे लॉगिन करके अपने सब्जेक्ट सिलेक्शन करके फॉर्म को सबमिट करके प्रिंट आउट अपने कॉलेज विश्वविद्यालय में सबमिट कर सकते हो, ठीक है। तो आप लोग ध्यान देना जो बच्चे फर्स्ट सेमेस्टर के हैं, ठीक है। देखो यहाँ क्लियर लिखा गया है प्रथम सेमेस्टर संस्थागत के छात्र, ठीक। इसके बाद सेकेंड नोटिस आती है, यहाँ पे जो बच्चे देखो यहाँ पे लिखा गया स्नातक परास्नातक विषम सेमेस्टर प्रथम सेमेस्टर को छोड़ के, ठीक है। यानी जो बच्चे यहाँ पे थर्ड सेमेस्टर के थे, फिफ्थ सेमेस्टर के थे या सेवन सेमेस्टर के थे, उनके जो फॉर्म की लास्ट डेट थी वो भी आप लोग की क्या थी, पाँच ग्यारह चौबीस तक आप लोग की लास्ट डेट थी, ठीक है। इसको आप बढ़ा के क्या कर दिया गया है, इसको चौदह ग्यारह चौबीस तक अंतिम रूप से पुनः विस्तारित की जाती है। यानी अब अब जितने भी बच्चे थर्ड फिफ्थ सेवन सेमेस्टर के हैं वो बच्चे पाँच सौ रुपये मतलब विलंब शुल्क लेट फीस के साथ अपने फॉर्म को सबमिट कर लीजिए। आप लोग भी सामर्थ्य पोर्टल पर लॉगिन कर लीजिए, जिससे कि आप लोग को प्रॉब्लम ना हो और आराम से अपने फॉर्म को सबमिट करके अपने कॉलेज में जाके जमा कर दीजिए, ठीक है। समझ में आया? फर्स्ट सेमेस्टर वाले भी चौदह तक अपने सामर्थ्य पोर्टल के माध्यम से अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। जो बच्चे थर्ड फिफ्थ के हैं वो जैसे अपना फॉर्म पुनः पिछले सेमेस्टर के बाद ही फिल कर रहे थे वैसे ही फिल करेंगे। केवल थर्ड और फिफ्थ को ये बोला गया है, आप लोग परेशान हो रहे हो सब्जेक्ट सिलेक्शन को लेके, आप लोगों को केवल बोला गया कि सर आप लोगों को केवल लॉगिन करना है, ठीक है। केवल अपनी आईडी सामर्थ्य पोर्टल पे बना लो, पासवर्ड बना लो, बस आपको फॉर्म नहीं भरना है, ठीक है। फॉर्म केवल प्रथम सेमेस्टर वाले बच्चों को भरना है, ठीक। जो आप लॉगिन कर रहे हो इसी का प्रिंट आउट ले जाकर अपने कॉलेज में सबमिट करना है आपको। तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखो। मैं आईटी सेल में जाके बात करके इस चीज़ को फाइनली पूछ के आप लोग के लिए मैं ये बात आपको बता रहा हूँ, ठीक है। चलो ये क्लियर हो गया। इसके बाद मैं आपको एक चीज़ बता रहा था, जैसा कि मैंने आपको बताया कि Targetsemester को आपको सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो आप Target Gurukul में देख रहे हो, लेकिन यहाँ पे आपको सेमेस्टर्स की अपडेट और क्लासेस आप बहुत कम मिलेंगी। क्लासेस आपको Targetsemester पे मिलेंगी, इन्फॉर्मेशन मैं कोशिश करूंगा Targetsemester पे ही दी जाए।
क्योंकि जो Target Gurukul है ये आपके एंट्रेंस एग्जाम के लिए डेडिकेटेड है और अब एंट्रेंस एग्जाम पास है तो हम बच्चों के एंट्रेंस की क्लासेस पे शुरू करेंगे और सेमेस्टर के लिए आपके लिए यहाँ पे Targetsemester आपके लिए यहाँ पे बना हुआ है, ठीक है। यहाँ पे देख लो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम लोग लगातार बीकॉम के लिए, बीए के लिए, लॉ के लिए, साइंस के लिए हम लोग लगातार ला रहे हैं। तो जितना मैक्सिमम हो सके अपना प्यार, अपना सपोर्ट प्लेटफॉर्म को दें आप लोग, ठीक है। और Targetsemester को जल्दी सब्सक्राइब कर लो, यूट्यूब पे सर्च करोगे मिल जाएगा या डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, ठीक है। और जो बच्चे अभी कोर्स में नहीं इनरोल है, सारथी बैच में अभी नहीं इनरोल है, उनको बता दें सर, सारथी बैच आपके लिए रामबाण है, आपके लिए वरदान है। आप एक बार ये ग्राउंड रिपोर्टिंग देखोगे ना, सेमेस्टर एग्जाम की ग्राउंड रिपोर्टिंग, ठीक है, तो समझ जाओगे सर कि सारथी का क्या जलवा रहता है, सारथी की क्या भूमिका रहती है आपके सेमेस्टर एग्जाम के लिए। तो सारथी बैच एकदम आपके लिए डेडिकेटेड है, गोरखपुर विश्वविद्यालय संबंधित कॉलेज के बच्चों के लिए। पूरा एमसीक्यूज की क्लास हम लोग शुरू कर रहे हैं, बैच में एमसीक्यूज अपलोड होने शुरू हो चुके हैं, तो उसको लेके आप लोग आराम से पढ़ाई शुरू कर दो। एग्जाम आपके 20 तारीख के बाद शुरू हो सकते हैं, क्योंकि 14 तक लास्ट डेट है और तभी आपके एग्जाम के टाइम टेबल भी आ जाएगा और 20 के बाद आपके एग्जाम शुरू हो जाएंगे। जैसे ही टाइम टेबल आएगा आपको हम डिटेल में बताएंगे, परेशान बिल्कुल मत होना, ठीक है। Thank you so much.